प्रणाम दोस्तों, कि दाना चुगकर मंदिर में मस्जिद में पानी पीती है, कि दाना चुगकर मंदिर में मस्जिद में पानी पीती है, सुना है मैंने राधा चुनरी सलमा बेगम सिलती है। एक रफ़ी था महफिल महफिल रघुपति राघव गाता था, प्रेमचंद था एक कवि जो ईदगाह सुनाता था। ईदगाह जैसी मार्मिक कहानियों को पढ़कर हम बड़े हुए। ये हमारा हिंदुस्तान, और वास्तविकता में यही झलक है हमारे हिंदुस्तान की कि चाहे पूजा करो या इबादत करो, दिल लगाने की सबकी वजह एक है। कि चाहे पूजा करो या इबादत करो, दिल लगाने की सबकी वजह एक है। सारे दीनों धर्म का है मतलब यही, सूरतें हैं जुदा आईना एक है। हे कन्हैया की, हे कन्हैया की मुरली की तानों में वो, और है मस्जिदों की अजानों में वो। घेर काबों में क्या ढूंढते हो उसे, है ठिकाने हजारों पता एक है। है ठिकाने हजारों पता एक है। यही सिक्सटीन सेंचुरी में खालसा पंथ जब स्थापित हुआ सोलह सौ निन्यानवे में गुरु गोविंद सिंह जी के द्वारा, तो नमन है ऐसे गुरुओं को। देखिए उनका हौसला और जज्बा, जब 10 लाख औरंगजेब की सेना के बीच केवल 45 सिख सैनिकों को अड़िंग किया, खड़ा किया। क्या कहते हैं कि चिड़िया दे नाल बाज लड़ावा, चिड़िया दे नाल बाज लड़ावा, गीदड़ा नू में शेर बनावा, सवा लाख नल एक लड़ावा, तो गोविंद सिंह नाम कहाँ आवा। धन्य है, धन्य है गुरुदेव। यही सिक्सटीन सेंचुरी में ही एक रानी जो हाड़ौती की शान बनी, हाड़ा रानी। तो हाड़ा रानी के बारे में जो कहानी आपको पता होगी, चूड़ावत मांगी सेनानी शीश काट दे दियो सत्राणी। तो इसीलिए मैं कहता हूँ, कुछ पंक्तियाँ हैं, सुनिएगा कि प्रेम पत्र की अमर निशानी, प्रेम पत्र की अमर निशानी हाड़ा ने दिखलाई थी, राजपुताना अमर कहानी हाड़ा ने बतलाई थी, वीर सलुम्बर चूड़ा ने जब सेनानी मंगवाई थी, वो हाड़ौती की हाड़ा ने शीश काट भिजवाई थी, वो हाड़ौती की हाड़ा ने शीश काट भिजवाई थी। ये है हमारा हिंदुस्तान। फिफ्टीन सेंचुरी में जब कबीरदास जी आए तो कबीरदास जी क्या कहते हैं, कितना मार्मिक दोहा बोला है उन्होंने कि क्या काशी क्या ऊसर मघर, क्या काशी क्या ऊसर मघर, राम हृदय बस मोरा, जो काशी तन तजे कबीरा, राम को निहोरा। धन्य है ऐसे संतों को, धन्य है। Thank you, thank you दोस्तों, थैंक यू वेरी मच.